हाय गाइस, गुड मॉर्निंग। आज हम आप लोगों के सामने एक आम इंसान का ज़िंदगी कैसा होता है उसी के बारे में बात करते हुए हमारे high risk online shop का buisness opportunity में अपॉर्चुनिटी का प्लान शो करने जा रहा हूँ। आइए हमारे इस सिस्टम के अंदर जुड़िए। एक आम इंसान जब छोटा होता है, जब हम लोग छोटा थे तब हम लोग बहुत सपना देखते थे कि मैं बड़ा होके आईपीएस ऑफिसर बनूंगा, मैं बड़ा होके मैं इंजीनियर बनूंगा, मैं बड़ा होके मैं आर्मी में जाऊंगा, मैं बड़ा होके बड़ा बिजनेसमैन बनूंगा। ये सब सपना हम लोग देखते थे। जब हम लोग बड़ा हो जाते हैं उसी सपना को हम लोग सिचुएशन के हिसाब से सपना को सरकार कर देते हैं, क्योंकि हम लोग जब बड़ा हो जाते हैं ना, उसी सपना के लिए जो काम करना पड़ता था हम लोग नहीं कर नहीं करें, इसीलिए हम लोग सिचुएशन के हिसाब से हम लोग उसी सपना को मिट्टी में मिला दिया। आइए हमारे सपना कैसे आगे और मिट्टी में ना मिलाना पड़े, इसी के बारे में हम लोग सोचिए। क्या एक जब अमीर लोग क्या सोचते हैं, जब वो लोग समय, पैसा, नाम कैसे कमाते हैं आपको पता है? एक जब मजदूरी जो लोग काम करते हैं उन लोगों को बारह घंटे काम करने से उन लोगों को जो तनख्वाह मिलता है उसी तनख्वाह में क्या करते हैं आपको पता है? जो मजदूरी लोग, सभी मजदूरी लोगों को बारे में मैं ये बात नहीं कर रहा हूँ, कुछ कुछ मजदूरी लोग ऐसा होता है, वो लोग जो बारह घंटे काम करने के बाद जो उन लोगों को तनख्वाह मिलता है उसी तनख्वाह की वजह से उन्होंने ऐसा सोचा है, अरे मेरे तनख्वाह के इसी हिस्से से हम लोगों को दो दिन खाना मिल जाएगा, हम लोग दो दिन बैठे रहेंगे, क्योंकि उन लोगों का माइंडसेट इतना ही होता है, इसीलिए वो लोग आगे नहीं बढ़ पा रहा है, आगे इसीलिए नहीं बढ़ पा रहा है। आइए हम आगे बढ़ने के लिए क्या करना होता है उसी के बारे में समझने के लिए कोशिश करिए। दूसरों और चैप्टर में जाने के लिए कोशिश कर रहा हूँ। आइए, क्या हम समय के साथ हैं? हमें हम क्या समय के साथ हैं? अब देखिए, जब 1960 में जिन घर में सौ रुपया का इनकम होता था उन लोगों का लाइफ स्टाइल कैसा होता है, उन लोगों को बच्चे का जो प्राइवेट स्कूल में पढ़ाता था उन लोगों को बहुत खुशहाल ज़िंदगी जीने के लिए मिलता था, उन लोगों को कोई तकलीफ नहीं होता था, क्योंकि उन लोगों को जो चाहता था उनको मिलता था। मर्सिडीज चाहे, घर चाहे, हाउस चाहे, जो भी चाहे, फ्लैट चाहे, जो भी उन लोगों को ज़रूरत होता है, ख्वाहिश, मन का ख्वाहिश पूरा करने के लिए जो भी सोचता है वो भी वो लोग हासिल कर पाता था, क्योंकि उन लोगों का ज़िंदगी बहुत अच्छे से गुजारना होता है। वो ये जो सिस्टम है ना, ये आरबीआई का हाँ रेवेन्यू में ये निकाल के आया है, जो रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने ये इसके बारे में हमको बताया है। इसी के हिसाब से हम लोग आप लोगों को बता पा रहा हूँ, क्योंकि ये वो लोग नहीं बोलता तो हम लोग आप लोगों को बता नहीं सकते थे, क्योंकि ये इस उन लोगों को बताया है, ये पूरा अप्रूवल अप्रूवल है, इसीलिए ये सिस्टम आप लोगों को बता रहा हूँ। सुनिए, अच्छे तरीके से सुनिए। जब 1980 में जो लोग वन थाउजेंड रुपीज़ कमाया होते कि वो लोग, उन लोगों को भी इतना खुशियाँ मिलती थी, इतना जो चाहता था वो भी मिलता था, क्योंकि उन लोगों को तनख्वाह के हिसाब से चाहना होता था, तनख्वाह के ऊपर चाहते तो उनको नहीं मिलता। फिर उसे उसी तरीके से आप बातें देखते जाइए, ट्वेंटी इयर्स डिफरेंस देखिए इसमें, हर ट्वेंटी इयर्स में वन जीरो लगाते हुए देखिए, आपको 2000 में जिस घर में दस हज़ार रुपया तनख्वाह मिलता होता, जो सरकारी जॉब का हो, जो भी हिस्सा में हो, जो बिजनेसमैन में हो, उन लोगों को इतना खुशहाल ज़िंदगी मिल होता था। फिर 2020 में जिस घर में वन लाख इनकम होगी, उनको उसी खुशहाल ज़िंदगी मिलेगी, उसी खुशहाल ज़िंदगी मिलेगी। आप देख लीजिए, ये जो रेवेन्यू है, इसी रेवेन्यू को हमें और ट्वेंटी इयर्स बढ़ा के हम देखिए ट्वेंटी फोर्टी मैं देखना चाहता हूँ, इसमें वन ज़ीरो बढ़ाने से हमको क्या होता होगा। वन ज़ीरो बढ़ाने से टू थाउजेंड ट्वेंटी में जिस घर में दस लाख तनख्वाह आएगी, उसी घर का सुख सुविधाएं सब कुछ मिलने वाला है, सब कुछ मिलने वाला है। आइए हम और दूसरे के चैप्टर में जाने के लिए कोशिश करते हैं। देख लीजिए, देख लीजिए एक आम इंसान क्या करता है, इसके हिसाब से हम लोग उन लोग को समझाने के लिए कोशिश करूंगा। जिस जो लोग ट्वेंटी एज में होता है, बीस साल का उम्र का जो एक लड़का होता है ना, जब बीस साल में जो उन लोगों को, उन लोगों का जो जॉब मिलता है, नौकरी मिलता है, जो मजदूरी का काम मिलता है ना, वो लोग जब ट्वेंटी टू फोर्टी इयर्स के अंदर जो कमाता है ना, जब एक उदाहरण के हिसाब से सुन लीजिए, जब आप ट्वेंटी इयर्स ट्वेंटी साल का उम्र में एक नौकरी कर लिया, जब जब ज्वाइनिंग किया तब आपका तनख्वाह था टेन थाउजेंड। इससे टेन थाउजेंड का वजह से बढ़ते हुए बढ़ते हुए बढ़ते हुए मान लीजिए एक लाख रुपया जब आपको चालीस साल का उम्र हो गया तब होने हो गया। देखिए, जब आपका चालीस साल का उम्र का जब हो जाओगे तब आप अकेले नहीं रहेंगे, क्योंकि बीस साल में आप अकेले रहते हैं, अकेले रहते हैं। शायद बीस साल का उम्र में जो लोग शादी किया वो दो ही होगा, दो ही होगा। फिर जब बीस साल का उम्र में अकेले होता तब उन लोगों को एक दस हज़ार तक का बहुत ज़्यादा होता। उसी के हिसाब से देखिए, जब हम लोग चालीस साल हो जाएंगे तब आपको जिम्मेदारी क्या क्या होता है आपको पता है। आपको बच्चे होंगे, आपका बीबी होगी, आपकी अम्मी होगी, आपके फादर होगी, ये सब जिम्मेदारी आपको उठाना पड़ता है। उन सब जिम्मेदारी को आपको निभाना पड़ता है, आपको पता है। फिर हम लोगों का आय जो होता है ना, धीरे धीरे घटते हुए जाता है, धीरे धीरे घटते हुए जाता है, क्योंकि नीचे में तर, नीचे की तरफ आते हैं, क्योंकि हमारे जिम्मेदारी बहुत होता है, क्योंकि हमारे तनख्वाह की तनख्वाह के ज़रिए से हमारे बच्चे को स्कूल का खर्चा भी निकालना पड़ता है, हमारे खाने पीने का खर्चा भी निकालना पड़ता है, हमारे नेटवर्किंग जो मोबाइल का जो रिचार्ज करना है वो भी हमको संभालना पड़ता है, हमारे टीवी में रिचार्ज कराने का भी संभालना पड़ता है। इसी के हिसाब से हम लोग देखते हुए देखिए, जब हम लोग फोर्टी टू सिक्सटी इयर्स हो जाएंगे तब हम लोगों को क्या होता है, जिम्मेदारी भी बढ़ जाता है। फिर हम लोग जब सिक्सटी इयर्स होता है ना, हमारे जिम्मेदारी बढ़ जाता है, क्योंकि हमारे बच्चे को शादी भी कराना पड़ता है, हमारे बेटी को शादी भी देना पड़ता है, हमारे ए, नाती पुतियों को खुशहाल ज़िंदगी जीने के लिए कुछ सस, कुछ सरप्राइज का गिफ्ट भी देना पड़ता है। ये सब देने की हिम्मत तब नहीं होता है, क्योंकि सिक्सटी इयर्स में जो इंसान नौकरी करता था, सिक्सटी इयर्स में उन लोगों को रिटायरमेंट मिलता है, उन लोगों को पेंशन देता है। जो पेंशन कैसे कैसे देता है, जो आपको जो लोग नौकरी करता है, जो लोग मजदूरी करता है, पेंशन को उन लोगों को पता होता है। जो चाकरी करने से मिलता था उनका नीचे मिलता है। ऐसे देख लीजिए, नीचे की तरफ ग्राफ आ रहा है, आय होता है नीचे की तरफ जाने के लिए जाता है, हमारे जिम्मेदारी ऊपर की तरफ जाता है। यह होता है आम इंसान का जिंदगी है। यह आम हम हमारे सपनों को कैसे आगे में जाना ले जाऊंगा, इसी के बारे में समझिए, समझे समझे। हाई रिस्क सपने होंगे साकार। एक हाई रिस्क डिसीजन आपके ज़िंदगी बदल सकता है। कि इसी के बारे में MLM, multi level marketing, network marketing, direct selling industry के बारे में हमारे महान महान लोगों ने क्या क्या कह गया। हमारे हाई रिस्क के बारे में समझने के पहले इन लोगों के बारे में समझे आइए। हमारे एपीजे अब्दुल कलाम जी भारत का राष्ट्रपति थी, राष्ट्रपति थी। उन्होंने नेटवर्क मार्केटिंग के बारे में क्या कहा था, आइए देखिए। Network marketing is the best fastest growing business of 21st century which must be joined by every young man and woman globally. Otherwise, you can never get best of your youth age. ये तो हमें कौन है, ये हमने नहीं कहा, ये एपीजे अब्दुल कलाम जी ने कहा है। और एक व्यक्ति ने कहा, ये देख लीजिए, ये पॉलिटिशियन है, आपको नाम इस जगह में शो कर रहा है। इन्होंने कहा क्या, network marketing is the future business in India. This is the 21st century business. This will give the revenue of 9,000 crore to Indian govt till 2025. इन्होंने ये बयान कह दिया। और इनके पीछे और एक इंसान का भी देखिए, फिकी एंड के पी एम्स के तर्क, उन तर्क के हिसाब से आप देखिए इन लोगों ने क्या कहा। Network marketing industry in India estimated to be INR billion and firms around 0.4% of total retail sales. This industry has a potential to reach size of INR 6645 billionaires by 2025. इनके हिसाब से यह बोला। और उसके बाद देखिए और एक महान लोगों ने क्या कहा। इन्होंने कहा network marketing has products more millionaires than otherwise industry in the history of world. इनके पहले और एक इंसान का बोलने का स्टाइल देखिए। If I would be given a chance to starts all over again I would choice network marketing. देख लीजिए, हमारे, हम नहीं कह रहे ये सब बात जो है ना, हम नहीं कह रहे, ये सब बात महान व्यक्ति लोगों को, महान महान साइंटिस्ट लोगों ने कह रहा है। तो हम क्या होता है इसके उंगली उठाने वाला, जो लोग समाज में रह के इसके बारे में गलत बोलते हैं, उनको ये सब बोलो, अरे तू क्या, अरे तेरे हैसियत क्या, तू इन लोगों के खिलाफ बोल रहा है जो लोग हमारे इस देश के बारे में इतना अच्छा काम करते हुए इस सिस्टम के बारे में इतना अच्छा बोल के गया, और तो तो दो टकी का इंसान है, तो नेटवर्क के बारे में इसे बात करता है, इसे नेटवर्क के बारे में नेगेटिव बात करता है, उनको ये सब बोलो यार।